हलो मेरा नाम डॉक्टर डीपक केड़कर है और मैं एक मनोविकार सेक्सरोग सम्मोहन और वैसनमुक्ति तग्ड्य हूं। आज मैं आपको बताने वारा हूं मन के कैंसर के बारे में जिसको स्कीजोफरिया कहा आ जाता है। इस मन का कैंसर के स्कीजोफरिया चिन्द मानस विक्रुत मानस यह विकारों का सम्मोहन अर्लब काफी लक्षन का सम्मोहन इसमें अलग अलग लक्षन एक साथी एकी आपमे में दिखाई दे सकते ह। तो इसमें क्या होता है कि इसमें एक तो विचारों में विकार आता है या बाच्चित करने में कुछ भी घरबर हो जाती है भावना जो है उसमें विकार आ जाता है या फिर धरम होते रहते हैं अलग-अलग तरह के या फिर बरताओ जो है वो बरताओ जो है वो भी बराबर होत उसकी भावना है, मतलब emotions, उसके thoughts, मतलब विचार, इसमें ज्यादा पर problem दिखाई देता है, इसमें होता क्या है कि एक तो भरम होते हैं, मतलब कान में आवा जाएंगे, कोई आसपास नहीं होने के बावजूद भी, कुछ दिखाई देंगा, कोई सामने नहीं है तबी भी, य या टेस्ट का भ्रम होगा, कि मुझे जो टेस्ट आ रही है, तो उसमें मुझे अभी कुछ तो ऐसा लग रहा है कुछ खाने में मिला रहे है, मुझे अलग टेस्ट लग रही है, तो ऐसा और नाक से कुई बास आएंगा, अलग अलग, और उसका भ्रम होगा, बैसे विचार इस तरह विचारों का भरंपी होते रहता है, उसकी भावना जो है, बहुत अगर सुरूप धहरंड कर लेते हैं, बहुत जादा भावना हो जाती है, या फिर चुरचिडापन, घुस्साना, या फिर भावना एकदम श्लाइट हो जाती है, मतलब जाता है, भावना ही नहीं, भ बड़ बड़ करेंगा अपने आप से, हाथ ऐसे करेंगा, जैसे किस इस से वो बात कर रहा है, नीन अच्छी नहीं आएंगी, और ये जो लक्षन है, ये लक्षन छे मेने तक होना ज़रूरी है, इस लक्षन छे मेने तक होते हैं, तो उसको स्किजोफ्रमिया मतलब मन का कैंसर जाता है या उसको duagnose किया जाता है इसमे सो मैं से एक वेक्टि को जिंदगी में कभी भी वी इसकी जुर्वरनिया हो सकता है वैसे दस हजार आबादी में एक से पांच वेक्टियों को यह बिमारी हो सकती है 10 साल से लेके 25 साल तक ये time period में बिमारी होती है मतलब 10 साल के नीचे और 65 साल के उपर बहुत कम दिखाई दीती बिमारी ये सब समख में सब जाती में सब देशों में ये बिमारी दिखाई देती है ये लोगों को तमबागु का सेवन करनना शराब का सेवन करना उसकी आद़ जादा रहती है और बाकी भी बिमारियां उनको जल्दी लग जाती है और उनका मुरुत्य का प्रमाण भी बाकी आबादी से जादा होता है लोग यदि एक वेक्टी मतलब पालक में से माबाप में से यदि कोई भी एक यदि इसका शिकार है तो बारा प्रतिशत चांस बच्चों का आए कि वह ऐसे बिमारी उनको लग जाएंगे इस तरह की बिमारी लग जाएंगे और यदि माबाब दोनों में ये बिमारी है तो 40% चांस है कि बच्चों को बिमारी हो जाएंगे पर इसे बोलता हूँ कि माबाब मैंसे एक कोई दी बिमारी है तो 12% चांसे बच्चों को बिमारी होने का और माबाब दोनों भी ये बिमारी से ग्रसित है मतलब यह बिमारी है तो 40% चांद से बच्चों का यह बिमारी होने का इसमें वो काम नहीं करता अकेला बैठे रहता है और फिर ऐसा जाद है कि एक बार आपने इसको ठीक किया मतलब बहुत जादा जो लक्षन है मतलब बाइं बं कर दिया बण तो इसमें अच्छ जादे करने के बाद में तया कि वह गोली लेते उनको अरक बुली चालु रखना जुरीर रहता है गुलियां दबाई बंद कर दिया दबाई तो उनको फिर से दबाई बिमारी हो जाए और 33 प्रदिशत प्रॉक्सिमेटली फिगर है उनको दबाई दने के पाउजित भी अच्छे होते नहीं है गर में एक वेक्टीदी बिमार है इसके जोफरनिया से तो पूरा घर बिमार हो जाता है उसको घर में रखना मुश्किल हो जाता है तो ऐसे कुछ लोग है कि जिनको घर में रखना मुश्किल है उनके घर में कोई शादी है तो प्राबलम है या कई उनको बाहर जाने का है गु आपका काम करो, घूम के फिर के आजाओ, जो भी करना हो करो, और उनको बाद में लेके जाओ, उनका संभाल करेंगे, उनको संभालेंगे, उननका इलाज करेंगे, क्योंकि इनको घर में रखना बहुत मुश्किल हो जाती हfelt है, का अर्व 27 अपिजिए तो अधिल के अधिर के अधियर के निगर के लिए और बाइनले की अधियर कुछी। और treatment के अलावा उनको कुछ ना कुछ कला सिखाई जाती है जैसा कोई tellering का काम है, fire बनाने का काम है या ऐसा कुछ भी काम, gardening है ताकि जब अपने घर जाएंगे वापस अपने समाज में जाएंगे, हो सकता है कि वो पहले वाला job नहीं कर सकेंगे पहले वाला काम नहीं कर सकेंगे तो फिर ये अभी जो नया सिखा हुआ काम वो कर सकेंगे आपको और जामकारी कभी चाहिए तो आप तभी भी हमको संपर कीजिएगा, मेरे विए ऐसी मनोविकार के बारे में, मोटिवेशन इंस्परिशन के बारे में आते रहते हैं आपको अच्छा लगाता आप लोगों को ज़रूर शेयर करो हो सकता है कि आपने इससारों में किसको ऐसी बिमारी होंगी जिनके आप ये शेयर कर सकते हैं उनका इलाज करने के लिए उनको सपोर्ट कर सकते हैं उनको रेफरेंस दे सकते हैं और आपको ज़रूर ये वीडियो लाइक करो शेयर करो, सबस्क्राइब करो थैंक यू वेरी मच